हरियाणा के पानीपत में ग्राम सचिव के पेपर लीक होने के मामले में अपडेट जानकारी मिली है। यहाँ आपको बता दें कि बताया जा रहा है कि हरियाणा में ग्राम सचिव परीक्षा के पेपर लीक होने के मामले के तार दिल्ली से जुड़े हैं। बताया जा रहा है कि ग्राम सचिव पेपर के लिए दो लाख में सौदा हुआ था। बता दें कि जो डिवाइस प्राप्त हुए हैं, वह दिल्ली से ऑपरेट किए गए हैं। आरोपियों के कब्जे से बरामद डिवाइस, लैपटॉप और मोबाइल समेत अन्य सामान जांच के लिए एफएसएल लैब मधुबन भेजे गए हैं। पुलिस ने बरामद मोबाइलों की कॉल डिटेल भी मांग ली है और उसके आधार पर संबंधित लोगों से पूछताछ कर रही है। एसआईटी का नेतृत्व कर रही पानीपत की एएसपी पूजा वशिष्ठ का कहना है कि हम जींद और हिसार पुलिस के संपर्क में हैं। वहां पर दर्ज हुए केसों को लेकर तथ्य मिलाए जा रहे हैं। आशंका तो ये भी जताई जा रही है कि जींद और हिसार में डिवाइस के साथ पकड़े गए परीक्षार्थी इसी गिरोह के संपर्क में रहे होंगे। पानीपत पुलिस ने जींद और हिसार की पुलिस से भी संपर्क साधा है और इनपुट जुटाने शुरू कर दिए हैं। वहीं पेपर लीक मामले में कई लोगों के शामिल होने की बात भी कही जा रही है। ऐसा पानीपत पुलिस की प्रारंभिक जांच में भी माना जा रहा है। गौरतलब है कि ग्राम सचिव पेपर को लेकर पानीपत पुलिस ने समालखा स्थित पैराडाइज स्कूल के संचालक और उसके बेटे समेत चौदह लोगों को गिरफ्तार किया गया था। वहीं जींद में एक लड़की और हिसार में तीन अलग अलग परीक्षार्थियों को डिवाइस के साथ काबू किया गया था। हिसार पुलिस ने इस संबंध में अलग अलग दो एफआईआर दर्ज की थी। फिलहाल अभी तीनों जिलों की पुलिस गिरोह के मुखिया की तलाश में है। बताया तो यह भी जा रहा है कि पानीपत पुलिस को कुछ ऐसे संकेत मिले हैं कि तीनों स्थानों पर पेपर लीक करने की साजिश में एक ही गिरोह के सदस्य शामिल हो सकते हैं। दिल्ली से इसके ऑपरेट किए जाने के संकेत मिले हैं। पूछताछ के आधार पर अन्य आरोपियों की गिरफ्तारी के प्रयास जारी हैं। संभावना है कि जल्द ही पानीपत पुलिस इस मामले में बड़ा खुलासा कर सकती है। वहीं एसपी पानीपत शशांक कुमार सावन का कहना है कि पुलिस सभी पहलुओं पर जांच कर रही है। इस मामले के तार दिल्ली से जुड़ रहे हैं। जल्द ही पूरे मामले का खुलासा किया जाएगा। यहां आपको यह भी बता दें कि ग्राम सचिव की परीक्षा में नकल और पेपर लीक कराने के मामले में एसपी शशांक कुमार सावन ने एएसपी पूजा वशिष्ठ के नेतृत्व में तीन सदस्यीय एसआईटी का गठन किया था। इस टीम में सीआईए टू प्रभारी वीरेंद्र सिंह और समालखा थाना प्रभारी अंकित कुमार को भी शामिल किया गया था। रिमांड के दौरान एसआईटी को गिरफ्तार रोहतक निवासी अंकित कुमार से एक पहचान पत्र मिला था। गिरोह में चपरासी के तौर पर शामिल राजेश प्रश्न पत्र की फोटो तो खींच लाया था, लेकिन सॉल्व पेपर की आंसर की अंदर नहीं जा सकी।
इस दौरान आरोपी अंकित को पकड़ लिया गया। बताया तो यह भी जा रहा है कि ग्राम सचिव पद परीक्षा में नकल के खेल में पुलिस जांच में कई बड़े खुलासे हुए हैं। परीक्षा केंद्रों में जैमर का ठेका लेने वाले टोकसवासी संदीप उर्फ यशपाल ने परीक्षार्थी किरोड़ी वासी प्रवीण से परीक्षा केंद्र सेंट कबीर स्कूल में ई डिवाइस मुहैया करवाने के लिए दो लाख रुपए में सौदा किया था। परीक्षा केंद्र के बाहर गाड़ी में मतलोडा निवासी जगबीर और किरोड़ी निवासी प्रदीप बैठे थे, जिन्होंने वॉकी टॉकी से प्रवीण को पांच से सात प्रश्नों के आंसर तक बताए थे। ऐसे में पेपर आउट होने का अंदेशा है, तभी आंसर की उपलब्ध थी। परीक्षा में नकल करवाने को लेकर जितनी भी डील हुई है, पुलिस जांच में सभी मौखिक थी। रुपयों का लेन देन परीक्षा के बाद होना था। पुलिस रिमांड के दौरान प्रवीण ने खुलासा किया कि उसने ई डिवाइस ऑनलाइन खरीदी थी। ठेकेदार संदीप द्वारा सेटिंग करवाने पर व्हाट्सएप पर आंसर की सोनीपत के भटाना जाफराबाद वासी रविंद्र ने मुहैया करवाई थी। इसके लिए एक लाख रुपए देने थे। प्रवीण ने अपने साथियों को केंद्र से बाहर वॉकी टॉकी का इस्तेमाल करके आंसर की बताने में सहयोग मांगा था। जगबीर अपनी गाड़ी में प्रदीप और प्रवीण को बैठाकर सेंटर तक लाया था। अभी तक खेड़ी चौपटा वासी अमित, हिंदवान वासी राकेश, इनकी मदद करने वाला हिंदवान वासी नवीन, सोनीपत के रविंद्र, अंकित, आशीष, मतलोडा वासी जगबीर, किरोड़ी वासी प्रवीण, प्रदीप, रूपेश, टोकस वासी संदीप उर्फ यशपाल, घोड़ा फार्म रोड वासी विष्णु, राजली वासी दीपक, मेहंदा वासी दीपक गिरफ्तार हो चुके हैं। इनमें रविंद्र का दो दिन और अमित व राकेश तीन दिन के रिमांड पर हैं। सोनीपत के अंकित और आशीष को दो और दिन के लिए रिमांड पर हासिल किया है। बाकी सभी आरोपी सलाखों के पीछे पहुंच चुके हैं। बता दें कि हिसार पुलिस चार ई डिवाइस बरामद कर चुकी है। रोहतक के पुष्पेंद्र व धर्मेंद्र और करनाल के परमजीत की धरपकड़ के लिए पुलिस टीमें प्रयासरत हैं। उनके घरों व संभावित ठिकानों पर दबिश जारी है। अभी तक हिसार पुलिस चौदह आरोपियों को गिरफ्तार कर चुकी है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.